तो आज का जो हमारा वीडियो लेक्चर है, इस पर फिर से हम लोग छः क्वेश्चन को कवर करेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, जो भी बच्चा जीरो से यानी जो बिगिनर है उसके लिए है ये नाइन मंथ का कोर्स ऑनलाइन है, जिसमें NCERT करंट अफेयर मिलेगा आपको। एडवांस कोर्स है, राइट, जिसमें इक्कीस प्रोग्राम के लिए है, जिसका फ़ी आप देख सकते हो। सॉरी फॉर that, फ़ी आप देख सकते हो यहाँ पे, राइट। नाउ अब एक चीज़ ध्यान देना आपको जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है, वो ये है कि आ, हमें आ, कुछ बिंदुओं पे ध्यान देना है, जैसे कि आ, हमारा जो 21 का प्रोग्राम है उसमें वीडियो PDF टेस्ट और VIDEO CONFERENCING TEST है। ज़्यादा नंबर पे जानकारी के लिए इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। हमारा क्वेश्चन है, which one of the following is the first state to institutionalize snake handling in the country, यानी निम्नलिखित में से कौन सा देश में सांप काटने से निपटाने के लिए संस्थागत रूप से देने वाला पहला राज्य, मतलब पहला कौन सा राज्य है। कभी-कभी होता है क्या ना कि हिंदी में थोड़ी सी आप देखोगे कि कहीं कहीं शब्द में थोड़ी प्रॉब्लम होती है, बट कोई नहीं, आप मैनेज कर लेना। आ, तो इसका आंसर क्या होगा, थोड़ा सोचो आप। इसका आंसर केरला होगा। तो चलिए हम लोग जानते हैं, थोड़ी सी आ, कुछ जानकारी लेते हैं किसके बारे में, उड़ीसा के बारे में। तो उड़ीसा में जिला तीस है, मुख्यमंत्री नवीन पटनायक हैं, गवर्नर गणेशी लाल हैं। और कुछ और इसमें आपको चीज़ समझना है जो आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है कि ये जो है इसके बारे में अगर आप कुछ और जानकारी लेंगे तो आपको मालूम चलेगा कि ये क्षेत्रफल के अनुसार उड़ीसा भारत का नौवां और जनसंख्या के हिसाब से ग्यारहवां सबसे बड़ा राज्य है। और आधुनिक उड़ीसा राज्य की स्थापना एक अप्रैल 1936 को कटक के कनिका पैलेस में भारत के एक राज्य के रूप में हुई थी और इस नए राज्य के अधिकांश नागरिक उड़ीसा भाषी थे। राज्य में एक अप्रैल को उत्कल दिवस यानी उड़ीसा दिवस के रूप में मनाया जाता है, राइट। ये चीज़ आप थोड़ा सा ध्यान देना। और यहाँ पे इसके अलग-अलग नाम है, जैसे कलिंग, उत्कल, उत्कल रात, ओड़ू, ओद्र, ओड्र देश, ओड, ओड राष्ट्र, त्रिकलिंग, दक्षिण कौशल, राइट, कंगोद, तोसाली, छेदी, मत्स्य, ये सब छेदी और मत्स्य महाभारत के समय से इसको जाना जाता है। तो यहाँ पे सम्राट अशोक के साथ हुआ कलिंग युद्ध का साक्षी है ये राज्य। अंक ओडिया यहाँ का मुख्य राज्य है, चीज़ आप ध्यान दे दीजिएगा। और उड़ीसा का तीसरी सदी ईसा पूर्व से राज करने वाले कुछ वंशज हैं, जैसे कि ओड़ वंश, महामेघा वंश, मेघवाहन वंश, माठर वंश, नल वंश, विग्रह एवं मुदगल वंश, शैलोद्भव वंश, भौमकर वंश, नंदोद्भव वंश, सोमवंश केसरी, गंगवंश गजपति, सूर्यवंश गजपति। तो उड़ीसा की लगभग 80 प्रतिशत जनसंख्या कृषि कार्य में लगी, हालांकि यहाँ की अधिकांश भूमि अनुपजाऊ है या एक से अधिक वार्षिक फसल के लिए अनुपयुक्त है। तो उड़ीसा में लगभग 40 लाख खेत हैं जिनका औसत आकार 1.5 हेक्टेयर है, लेकिन प्रति व्यक्ति कृषि क्षेत्र 0.2 हेक्टेयर से भी कम है। तो एक चीज़ भी ध्यान देना है कि इसके अस्सी प्रतिशत भाग में चावल उगाया जाता है, चूँकि राज्य के कुल क्षेत्र के लगभग 45 प्रतिशत भाग में खेत है। और लेकिन प्रति अब यहाँ पे ध्यान देना है कि कुछ फसलें बहुत महत्वपूर्ण है, जैसे तिलहन, दलहन, जूट, गन्ना, नारियल, ये चीज़ जो वहाँ पे काफ़ी एक की जाती है, काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे इसकी खेती होती है। तो ये तो आपने देखा। और वहाँ का जो नृत्य है मादल एवं बांसुरी एक संगीत गाँव में से आम है। और उड़ीसा के शास्त्रीय नृत्य उड़ीसा सात सात सौ वर्षों से अधिक समय में अस्तित्व में है। और तो उड़ीसा के अपने अपने पारंपरिक जो है क्या बोलते हैं, त्यौहार है। इसका एक अनोखा त्यौहार अक्टूबर या नवंबर में जैसे तिथि हिंदू पंचांग के अनुसार तय की जाती है, मनाया जाने वाला बोईता बंदना नाकाओं की पूजा अनुष्ठा है। बहुत सारी चीज़ें हैं, अगली हम लोग जानकारी लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो उत्तर प्रदेश, ठीक है, चलिए इस बारे में जानते हैं। उत्तर प्रदेश का बहुत बड़ा इतिहास रहा है मॉडर्न इंडिया में, कुछ में भी शुरू से ही हिस्ट्री का अगर आप बात करो तो। तो इनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बिंदु जानेंगे। सबसे पहले तो यहाँ के मुख्यमंत्री आपको मालूम है कौन है, है ना। और यहाँ के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं, आपको मालूम होना चाहिए। पुलिस महानिदेशक उतना हमें जानने की ज़रूरत नहीं, हिंदी और उर्दू यहाँ का आधिकारिक भाषा है। और यहाँ साक्षरता 2011 के अनुसार जो है सड़सठ पॉइंट सात प्रतिशत है। लिंगानुपात जो है 912 जो वुमेन का है और थाउजेंड मेन का है। तो आप ये चीज़ समझिएगा, इसी का अनुपात है। तो उत्तर प्रदेश का जो इतिहास है ना, वो लगभग चार हज़ार वर्ष पुराना है। और जब वो आर्यों ने अपना पहला कदम इस जगह पर रखा तो इस समय वैदिक सभ्यता का प्रारंभ हुआ और उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ। तो आर्यों का फैलाव सिंधु नदी और सतलुज के मैदानी भागों से यमुना और गंगा के मैदानी क्षेत्र की ओर हुआ। तो आर्यों ने दो यानी दो आब यानी यमुना और गंगा का मैदानी भाग और घाघरा नदी क्षेत्र को अपना घर बनाया। और इन्हीं आर्यों के नाम पर भारत देश का नाम आर्यावर्त या भारतवर्ष जो है, भारत आर्यों के एक प्रमुख राज्य पड़ा था। तो समय के साथ आर्य भारत के दूरस्थ भाग में फैल गए। संसार के प्राचीनतम शहरों में से एक माने जाने वाला वाराणसी शहर यहीं पर स्थित है। और आपको मालूम है कि सातवीं शताब्दी में कनौज गुप्त साम्राज्य का प्रमुख केंद्र था कौन? ये वाराणसी की मैं बात कर रहा हूँ। और बहुत इसकी बड़ी इतिहास है, इतनी लंबी इतिहास हमें जानना नहीं है। आ, कुछ चीज़ें हमें जानना है कि जैसे आ, जो भूगोल है इसका उत्तर आपको ये समझना है कि यहाँ की जलवायु मुख्यतः उष्ण देशीय मानसून की है, परंतु समुद्र तल से ऊंचाई बदलने के साथ इसमें परिवर्तन होता है। तो उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश आठ राज्यों जैसे कि उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार से घिरा राज्य है। तो यहाँ का जो राजकीय खेल है ना उत्तर प्रदेश का, वो हॉकी है। ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला हम लोग बढ़ते हैं। हालांकि अभी लोग जो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ अगली जो है हमारी कर्नाटका के बारे में, तो इसके बारे में भी कुछ जानकारी हम लोग पाते हैं। जैसे कर्नाटका के जो मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा हैं, गवर्नर वजुभाई वाला है, जनसंख्या चौंसठ दशमलव जीरो छः मिलियन है दो हज़ार चौदह के अनुसार। और ये सारी चीज़ें हैं और यही इसमें आप देखिए कुछ जानकारी आप इसमें ले सकते हैं। तो जैसे दक्षिण भारत का एक राज्य, इसका गठन जो है एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राज्य पुनर्गठन अधिनियम के अधीन किया गया था। ये पहले यह मैसूर राज्य कहा कहलाता था, ठीक है। और इसके चौहद्दी आपको जानने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे कन्नड़ भाषा बोली जाती है, आपको ऑलरेडी मालूम है। तो कुछ चीज़ जो है आपको समझना है कि यहाँ का जो है जनसंख्या जो घनत्व जो है 319 किलोमीटर प्रति किलोमीटर स्क्वायर है। जिला 30 है यहाँ पे, ये जानिएगा। और विधानमंडल में 75 सीटें हैं, विधानसभा में 225 सीटें हैं। और कर्नाटका का बहुत बड़ा इतिहास है। आप इसके इतिहास जो है बहुत अब हड़प्पा में भी इसका काफ़ी देखा गया है, हल्मीदी शिलालेख भी यहाँ पे, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे हैं। तो एक पत्तदकल में मल्लिकार्जुन और काशी विश्वनाथ मंदिर चालुक्य एवं राष्ट्रकूट राष्ट्रकूट वंश द्वारा बनाए गए थे, जो अब यूनेस्को विश्व धरोहर है, ये चीज़ जान लीजिएगा। और यहीं पे होयसाल साम्राज्य स्थापत्य जो है बेलूर में, हम्पी विश्व धरोहर असल में एक उग्र नरसिंह की मूर्ति है। यहाँ विजयनगर साम्राज्य के पूर्व राजधानी विजयनगर के अवशेषों के निकट स्थित है। बादामी गुहा है यहाँ पे। जोग प्रपात भारत में सबसे ऊंचा जलप्रपात है। यहाँ शरावती नदी ऊंचाई से नीचे की ओर गिरती है। और कर्नाटका में तीस जिले मैंने बता दिया आपको। तो ये सारी चीज़ें हैं। और एक चीज़ और आपको समझना है कि यहाँ की जो आ, अगर आ, एक चीज़ आपको समझ, धारवाड़ पेड़ा यहीं से संबंधित है। और श्रवण बेलगोला में गोमतेश्वर जो कि उन्नीस सौ बिरासी से लेकर सॉरी अठारह सौ बिरासी से लेकर अठारह सौ तिरासी की एकासम प्रतिमा आज जैन धर्मावलंबियों के सर्वप्रिय तीर्थों में से एक है। कन्नड़ भाषा में प्राचीनतम अभिलेख जो है 450 ईस्वी के हलमिंडी शिलालेखों से मिलती है यहाँ पे। तो भारतीय विज्ञान संस्थान भारत का एक प्रतिष्ठित विज्ञान संस्थान है, बेंगलुरु में स्थित है। और भारत क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान अनिल कुंबले अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में भारत के लिए सर्वाधिक विकेट लेने वाले खिलाड़ी भी यहीं से संबंध रखते हैं। केशव मंदिर जो सोमनाथपुर की यहीं पे है। बीजापुर जो है का गोल गुंबज बाइंस्टाइन साम्राज्य का हैजिया सोफिया के बाद विश्व का दूसरा सबसे बड़ा गुंबद है यहीं से। मैसूर पैलेस मैसूर का राष्ट्रीय जो है वहीं से बिलोंग करता है। मैसूर शैली एक जो है तैल चित्र भी है वहीं से बिलोंग करता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और स्मारक वहाँ पे मैसूर, लंकुगढ़ी, सुद्दी, बादामी, यहोल, पत्तदकल, हंगल, हलसी, बनवासी, हलबीडी, बेलूर, सोमनाथपुरा, महादेव मंदिर इतगी जो इतगी में है, उल्लू उल्ली, सनती, हम्पी, एनगुंडी, मस्की, गलकनाथ, चौदया दानापुर और बीदर, गुलबर्ग, बीजापुर, रायचूर, ये सारी चीज़ें यहाँ पे बिलोंग करती है। अगला है केरल है। केरल के बारे में थोड़ी जानकारी लेते हैं, है ना। तो केरल का राज्य का दर्जा एक नवंबर उन्नीस सौ पैंसठ को मिला। मलयालम अंग्रेजी यहाँ की भाषा है और तिरुवनंतपुरम राजधानी, मुख्यमंत्री जो है यहाँ पे पिनरई विजयन है। एच डी आई में जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में जीरो पॉइंट सेवेंटी से सात सौ बारह जो है, हम बोल सकते हैं कि यहाँ का जो है हाई सबसे ज़्यादा इंडिया में है। एच डी आई रैंक हालांकि ह्यूमन डेवलपमेंट रैंक महिला का 2015 का मैं बता रहा हूँ ये। तो ये तो आपने देखा। और एक चीज़ और इसके बारे में जान लीजिए कि यहाँ जो है इसको विज्ञापनों में केरल का जो है केरल को ईश्वर का अपना घर यानी गॉड्स ओन कंट्री कहा जाता है। अलग-अलग जगहों पे ये देखा गया है। लेकिन एक चीज़ आपको समझना है यहाँ पे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे एक जो है केरलीय जीवन की छवि यहाँ जो है मनाए जाने वाले उत्सव में दिखाई देती है। केरल में अनेक उत्सव मनाए जाते हैं, मैंने बताया भी था थिरुवनंतपुरम फेस्टिवल। तो कला व संस्कृति इसी प्रकार की बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन एक चीज़ आपको समझना है कि यहाँ पे जो अगर मैं बात करूँ आधुनिक विज्ञान या फिर जैसे केरल के ज़िले यहाँ पे चौदह जी जान लीजिएगा। और एक चीज़ और यहाँ पे मैं इसका बताऊँ, देखिए बहुत सारी चीज़ें राज्य के बारे में जानकारी लेंगे तो बहुत सारी जानकारी आपको देखने को मिलेगी। लेकिन भारत की जो है सबसे बड़ी धावक पीटी उषा केरल के ही रहने वाली थी, ये चीज़ आपको जानना है। और कुछ चीज़ें और हैं जैसे कि आप जान लीजिए कि भूमध्य रेखा से केवल आठ डिग्री की दूरी पर स्थित होने के कारण केरल में गर्म मौसम है, लेकिन वन एवं पेड़ पौधे एवं वर्षा की अधिकता के कारण मौसम समशीतोष्ण रहता है। यहाँ की धरती के उच्च निम्न स्थिति में भी जलवायु पर बड़ा प्रभावी जो है डालती है। तो केरल के जलवायु की विशेषता है कि शीतल मंद हवा और भारी वर्षा। तो प्रमुख वर्षा काल इडव पत्ती अथवा पश्चिम मानसून, दूसरा काल वर्षा काल तुला वर्षम अथवा उत्तरी पश्चिम मानसून है। तो प्रत्येक वर्ष करीब 120 से लेकर 140 दिन वर्षा होती है। तो औसत वार्षिक वर्षा जो है 3017 मिलीमीटर मानी जाती है। तो यह है केरल के जल समृद्ध बनाने वाले इकतालीस नदियां पश्चिम पश्चिमी दिशा में स्थित समुद्र अथवा झीलों में जाकर मिलती है। तो ज़्यादातर जो है वेस्टर्न फ्लोइंग रिवर्स है वहाँ पे, पश्चिम की ओर बहने वाली ये सारी है। और इसकी इतिहास बहुत बड़ी है, है ना। तो एक चीज़ और समझना है कि यहाँ पे अगर मैं इसके बारे में कुछ और बात करूँ तो एक चीज़ समझना है, केरल में शिशुओं की मृत्यु दर भारत के राज्य में सबसे कम है और स्त्रियों की संख्या पुरुषों से अधिक है। तो 2001 के जनगणना के अनुसार मैं बात कर रहा हूँ। तो यह यूनिसेफ और विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा मान्यता प्राप्त विश्व का प्रथम शिशु सौहार्द राज्य यानी बेबी फ्रेंडली स्टेट है, ये भी आप समझ लीजिए। अब अगला जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, है ना।
तो अगला क्वेश्चन आप देख लीजिए। He was a chief engineer responsible for the construction of the Krishna Raj Sagar Dam in Mysore. He was knighted as a Knight Commander of the British Indian Empire by King George V for his contribution to the public good in 1915. Who was he? Anyway, Mysore में कृष्णा राज सागर डैम के निर्माण के लिए मुख्य अभियंता थे। 1915 में जनता की भलाई में उनके योगदान के लिए किंग जॉर्ज पंचम द्वारा ब्रिटिश भारतीय साम्राज्य के नाइट कमांडर के रूप में उन्हें चुना गया था। वह कौन थे? आप सोचिए इसके बारे में, आपको समय देता हूँ दो सेकंड का, क्या आंसर हो सकता है। ऑफकोर्स बी होगा, विश्वेश्वरैया की यहाँ पे बात की जा रही है। तो थोड़ी सी इनके बारे में हम लोग जानकारी लेते हैं। सबसे पहले विश्वेश्वरैया के बारे में ही जान लेते हैं ना। देखिए सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया जो है, इनके बारे में भारत के महान अभियंता और राजनयिक थे। उन्होंने सन <clears throat> 1955 में भारत के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से विभूषित किया गया था। भारत में उनका जन्मदिन अभियंता दिवस के रूप में मनाया जाता है। और 15 सितंबर उन्नीस सौ इकसठ, अठारह सौ इकसठ को जन्म हुआ मधु सॉरी मुद्देनाहल्ली में, और मृत्यु हुई 12 अप्रैल उन्नीस सौ बासठ को बेंगलुरु में। पुरस्कार इनको भारत रत्न मिला। और पाल ये इनके जो है एक चीज़ और ध्यान देना है कि इनके जो आ, मतलब अगर मैं बात करूँ जन्मभूमि तो इनकी आपको मालूम है कर्नाटका ही थी, इसमें कोई दो राय नहीं है, मैंने अभी बताया भी आपको। तो एक चीज़ और यहाँ पे इनके बारे में आपको ध्यान देना है कि सो विश्वेश्वरैया का जन्म आपको मैंने बता दिया कोलार ज़िले में हुआ था, चिक्काबल्लापुर तालुक में, एक तेलुगु परिवार से थे। और उनके पिता का नाम श्रीनिवास शास्त्री और माता का नाम वेंका चम्मा था। पिता संस्कृत के विद्वान थे और विश्वेश्वरैया ने प्रारंभिक शिक्षा जन्म स्थान से ही पूरी की। फिर एक चीज़ और इनका है कि यहाँ पे एक बहुत बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ें आपको इनके बारे में समझनी है, वो ये है कि वो किसी भी कार्य में योजनाबद्ध तरीके से पूरा करने विश्वास रखते थे। तो 1928 में पहली बार रूस ने इस बात की महत्ता को समझते हुए प्रथम पंचवर्षीय योजना तैयार की थी। लेकिन विश्वेश्वरैया ने आठ वर्ष पहले 1920 में अपनी किताब रिकंस्ट्रक्टिंग इंडिया में इस तथ्य पर जोर दिया था। इसके अलावा 1935 में प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया भी लिखी। मज़े की बात यह है कि अट्ठानवे वर्ष की उम्र में वह प्लानिंग पर एक किताब लिख रहे थे। देश की सेवा ही विश्वेश्वरैया की तपस्या थी। तो ये सारी चीज़ें हैं। और इनके बारे में कुछ और है कि चीफ इंजीनियर और दीवान के पद पर कार्य हुए विश्वेश्वरैया ने मैसूर राज्य के जिन संस्थाओं और योजनाओं को उपहार दिया हुए हैं, मैसूर बैंक 1913 और मलनाथ सुधार योजना 1914, इंजीनियरिंग कॉलेज बेंगलुरु 1916 और मैसूर विश्वविद्यालय और ऊर्जा बनाने के पावर स्टेशन 1918। तो इस प्रकार उनको कुछ मिला है। और एक चीज़ और है, कृष्णा सागर बांध जो है उसके बारे में बताता हूँ। कृष्णा राज सागर मैसूर नगर से बारह मील उत्तर पश्चिम में कृत्रिम जलाशय है और इसमें कावेरी, हेमावती तथा लक्ष्मण और तीर्था नदियाँ गिरती हैं, जिनसे निकली गई कई नहरें जलाशय के आसपास के बावन हज़ार बावन हज़ार एकड़ भूमि की सिंचाई जो है करती है। वृंदावन उपवन आपको मालूम भी है। अब वृंदावन उत्तर प्रदेश में मत जाइए, भारत के कर्नाटक राज्य मैसूर नगर में स्थित एक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है।
और इस उदया उद्यान का आधारशिला जो 1927 में रखी गई थी और इसका कार्य 1932 में संपन्न हुआ था। हर साल लगभग 20 लाख पर्यटक यहाँ पे आते हैं। तो ये सारा हो गया, हम लोग यहाँ पे देख लिए। अगला जो है A P J Abdul Kalam, sorry for that, Satish Dhawan के बारे में हमें जानकारी लेना हम लोगों ने भूल गया। तो चलिए इनके बारे में जानते हैं कि सतीश धवन को विज्ञान एवं अभियांत्रिकी में क्षेत्र में भारत के सरकार द्वारा सन उन्नीस सौ इकहत्तर में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था और ये कर्नाटक राज्य में कई वर्ष से रहे थे। तीन जनवरी दो हज़ार दो को इनका निधन हो गया। इनके प्रमुख देन में से एक थी टर्ब्यूलेंस में भारतीय शोध का विकास। जन्म पच्चीस सितंबर उन्नीस सौ बीस को हुआ श्रीनगर में। मृत्यु हुई तीन जनवरी दो हज़ार दो को बेंगलुरु में। पत्नी थी नलिनी धवन। और उल्लेखनीय जो सम्मान था वो तो पद्म भूषण मैंने बता दिया। बच्चा का नाम है इनका ज्योत्सना धवन। पुरस्कार इनको पद्म विभूषण मिला और भूषण भी मिला है। F C A P J Abdul Kalam को कौन नहीं जानता, missile man of India, right, ये तो आपको मालूम है। तो इनको जो है अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम, इन्हें मिसाइल मैन और जनता के राष्ट्रपति के रूप से जाना जाता है। भारतीय गणतंत्र के ग्यारहवें निर्वाचित राष्ट्रपति थे और वे भारत के पूर्व राष्ट्रपति, जाने माने वैज्ञानिक और अभियंता के रूप में विख्यात थे। तो एक चीज़ और ध्यान देना है कि पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ इकतीस को जन्म हुई, सत्ताईस जुलाई दो हज़ार पंद्रह को इनकी मृत्यु हुई। अबुल फ़कीर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम इनका पूर्ण नाम था, मैंने बता दिया। और Madras institute of technology Anna university से इन्होंने पढ़ाई की और यही सारी चीज़ें इनके बारे में। और क्या इनके बारे में आप जानिएगा। अगली जो है आप जान लीजिए सर्वपल्ली राधाकृष्णन को लेकर, है ना। भारत के उपराष्ट्रपति रहे हैं, द्वितीय राष्ट्रपति भी रहे हैं और भारतीय संस्कृत के संवाहक, प्रख्यात शिक्षाविद, महान दार्शनिक और एक आस्थावान हिंदू विचारक थे। इन्होंने उनके इन्हीं गुणों के कारण सन उन्नीस सौ चौरानवे भारत के सरकार ने उन्हें सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से अलंकृत किया था। जन्म पा-, पाँच सितंबर अठारह सौ अट्ठासी को तिरुतन्नी में हुई। सात सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर चेन्नई में मृत्यु हुई। बासठ और सड़सठ के उन्नीस सौ बासठ सड़सठ में भारत के राष्ट्रपति रहे, उपराष्ट्रपति रहे उन्नीस सौ बावन उन्नीस सौ बासठ के आसपास। मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज उनकी पढ़ाई हुई उन्नीस सौ छः उन्नीस सौ आठ के बीच में। पालक थे सर्वपल्ली वीरास्वामी जो और सीतामा, ये जो है सीतम्मा, ये माता पिता का नाम था। और ये एक चीज़ ध्यान देना है कि जब ये राष्ट्रपति, राष्ट्रपति पहले थे राजेंद्र प्रसाद, तो उस समय उपराष्ट्रपति थे डॉक्टर और जाकिर हुसैन, है ना। ये चीज़ आपको ध्यान देना है। तो ये तो हम लोगों ने इनके बारे में जाना। अगला जो है क्वेश्चन उस बारे में देखते हैं। आ, अगला जो क्वेश्चन है क्या है, आप देखिए, पापू रिजर्व फॉरेस्ट स्थित कहाँ स्थित है, बताइए, सोचिए कहाँ स्थित है। दो सेकंड है आपके पास।
तो आप इसका मैं आंसर आपको बता देता हूँ, ये अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, राइट। पापुम राज जो है रिजर्व फॉरेस्ट के बारे में थोड़ी जानकारी लेते हैं। देखिए, पहले तो ये समझ लीजिए कि पापुम राज्य जो ये रिजर्व फॉरेस्ट जो है अरुणाचल प्रदेश के एक प्रमुख हॉर्नबिल पर्यावरण स्थल जो है पापुम रिजर्व फॉरेस्ट वहीं पे स्थित है। और तो यहाँ पे ध्यान देना कि यहाँ पे वनों की कटाई एक उच्च दर्ज, उच्च ज़्यादा यहाँ पे किया जा रहा है कुछ हाल के सालों में, ये भी आपको ध्यान देना है। और एक चीज़ ध्यान देना है कि कहाँ है, पहले समझिए अरुणाचल प्रदेश में, राइट। तो अरुणाचल प्रदेश के बारे में थोड़ी जानकारी ले लीजिए। देखिए, अरुणाचल प्रदेश जो है उगते सूर्य जो है इसका अर्थ होता है उगते सूर्य का पर्वत, एक उत्तर पूर्वी राज्य है। इसकी सीमाएं दक्षिण पूर्व में नागालैंड और पूर्व से बर्मा, बर्मा म्यांमार और पश्चिम से भूटान और उत्तर से तिब्बत से मिलती है। ईटानगर इसकी राजधानी है। हिंदी यहाँ के बोलचाल भाषा है, अंग्रेजी भी है। राजधानी ईटानगर है, मैंने बता दिया। पेमा खांडू यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। जनसंख्या 1.255 मिलियन है 2012 के अनुसार। जिला यहाँ पे 20 जिला है, ये भी आपको ध्यान देना है। और यहाँ पे ध्यान देना है कि भौगोलिक दृष्टि से पूर्वोत्तर के राज्यों में सबसे बड़ा राज्य यही है। और एक चीज़ और, ये सबसे यहाँ के राज्यपाल बी डी मिश्रा हैं, ये ध्यान दीजिएगा। और लेकिन अभी क्या है कि यहाँ का सारा भाग, भाग जो हिमालय से ढका है, लेकिन लोहित, चांगलांग और तिरप पटकाई पहाड़ियों में स्थित है, जो कि कांगतोन, नेयोगी, कांगसांग मुख्य गोरीचन चोटी और पूर्वी गोरीचन चोटी क्षेत्र से हिमालय के सबसे ऊंची चोटियां हैं। तो अभी क्या है कि अरुणाचल प्रदेश नागरिकों के जीवन यापन का मुख्य आधार कृषि है और यहाँ पे झूम खेती की जाती है, आपको मालूम होगा। और यहाँ पे जैसे नकदी फसलें आजकल ज़्यादातर हो, जैसे आलू, बागवानी की फसलें जैसे सेब, संतरे, अनानास आदि को प्रोत्साहन दिया जा रहा है कुछ हाल के दिनों में। अरुणाचल प्रदेश के मुख्य फसलों में से चावल, मक्का, बाजरा, गेहूं, जौ, दलहन, गन्ना, अदरक और तिलहन है। ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। और कुछ ही यहाँ पे जनरल जानकारी है। यहाँ पे पांच ही राजनीतिक दल है, भारतीय जनता पार्टी, अरुणाचल कांग्रेस, अरुणाचल कांग्रेस, मैते कांग्रेस, दोलो people's party of Arunachal, right. Itanagar को पर्यटक ईटा किला भी देख सकते हैं यहाँ पे आने के बाद ये। लेकिन एक चीज़ जानना है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे है कि यहाँ पे एक जो इतिहास ये बोला जाता है कि अरुणाचल प्रदेश को पहले पूर्वोत्तर सीमांत एजेंसी यानी north east frontier agency NEFA के नाम से जाना जाता था। तो अरुणाचल प्रदेश का आधुनिक इतिहास जो है 24 जनवरी फरवरी अठारह सौ छब्बीस को यांडाबू संधि होने के बाद असम में ब्रिटिश शासन लागू होने के बाद से प्राप्त होता है। तो सन उन्नीस सौ बासठ से पहले राज्य को नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी के नाम से जाना जाता था। संवैधानिक रूप से असम का एक भाग था, परंतु सामरिक महत्व के कारण उन्नीस सौ पैंसठ तक यहाँ के प्रशासन के देखभाल विदेश मंत्रालय करता था। उन्नीस सौ पैंसठ के पश्चात असम के राज्यपाल के द्वारा यहाँ का प्रशासन गृह मंत्रालय के अंतर्गत आ गया था। सन उन्नीस सौ बहत्तर में अरुणाचल प्रदेश को केंद्र शासित राज्य बनाया गया था। इसके बाद इसका नाम अरुणाचल प्रदेश हो गया। तो वही बीस फरवरी उन्नीस सौ सत्ताईस को यह भारतीय संघ का चौबीसवां राज्य बनाया गया इसको।
अगला जो है ये तो हम लोगों ने देखा। अगली आपको समझनी है आंध्र प्रदेश के बारे में कुछ जानकारी ले लेते हैं। हालांकि स्टेट के बारे में जानकारी लेना मैं मानता हूं कि वीडियो में थोड़ा इम्पॉसिबल सा है, क्योंकि बहुत सारी जानकारियाँ इनसे जुड़ी हुई हैं। फिर भी जान लीजिए, मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी हैं, विश्व भूषण हरिचंद्र यहाँ के गवर्नर हैं और यहाँ का राज्य फूल कुमुद है, ये ध्यान दीजिएगा, ये एग्जाम में आ सकता है। यहाँ का सबसे बड़ा शहर अमरावती और राजधानी भी है। ये कुछ चीज़ें जो मैं आपको बता रहा हूँ एग्जाम के लिहाज से बढ़िया है। और एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन का इसका गठन गठन हुआ और चौदह फरवरी 2014 को भारतीय संसद ने अलग तेलंगाना राज्य की मंजूरी दे दी, ये भी ध्यान दीजिएगा। और ये कुछ इम्पोर्टेंट थी पॉइंट। और यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान देंगे आप कि चंद्रगुप्त मौर्य का न्यायालय दौरा करने वाले मेगास्थनीज ने उल्लेख किया है कि आंध्रा आंध्रा देश में तीन गढ़ वाले नगर और एक लाख पैदल सेना, दो सौ घुड़सवार, ये सब हिस्ट्री की बातें हैं। घुड़सवार फौज और एक हज़ार हाथियों की सेना थी। बौद्ध पुस्तकों से प्रकट होता है कि उस समय आंध्रावासियों ने गोदावरी क्षेत्र में अपने राज्य की स्थापना की थी और अपने तेरहवें शिलालेख में अशोक ने हवाला दिया है कि आंध्रावासी उसके अधीनस्थ थे। ये चीज़ देखिए, आपको यहाँ पे समझना है, ये सब चीज़ें ना बड़ा एक डिटेल में आपको बतानी पड़ेगी, इससे बेटर है कि आप हिस्ट्री में पढ़ें। और एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा कि यहाँ तेलुगु राज्य की राजभाषा है, अट्ठासी पॉइंट पाँच प्रतिशत जनसंख्या ये भाषा बोलती है, तो ये थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और कुछ और चीज़ें मैं आपको बता दूं, आंध्र प्रदेश में कई संग्रहालय हैं जिनमें शामिल है गंटूर गुंटूर शहर के पा, पास अमरावती में स्थित पुरातत्व संग्रहालय, हैदराबाद का सालारंज संग्रहालय, ये सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी हैं। लेकिन एक जो सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पे आपको समझना है, जो सबसे महत्वपूर्ण जो मैं मान रहा हूँ एग्जाम के लिहाज से हो सकता है कि यहाँ पे विशाखापट्टनम बंदरगाह भी है, सिराकुल्ला जिले के अरसवली में सूर्य मंदिर भी आंध्र प्रदेश में देखने लायक स्थान है। ये सारी चीज़ें हैं, वहाँ पे पूछा जा सकता है कि कहाँ पे अरवसल्ली से में सॉरी सूर्य मंदिर, सिरा अरवसल्ली में सूर्य मंदिर कहाँ से संबंधित है, या फिर कनक दुर्गा मंदिर कहाँ है, वेंकटेश्वर मंदिर कहाँ है, तो पूछी जा सकती है, वहीं पे है। तो बेलगाम गुफाएं, बेलम गुफाएं भारतीय उपमहाद्वीप में दूसरी सबसे बड़ी गुफा प्रणाली जो कि यही है, ये भी ध्यान दीजिएगा। अगला तमिलनाडु है, तमिलनाडु के बारे में जानकारी ले लेते हैं। केरला के बारे में मैंने आपको बता ही दिया, तमिलनाडु भारत के एक दक्षिणी राज्य है, ठीक है। और तमिलनाडु में तमिल ज़्यादा बोली जाती है, वो तो आपको मालूम भी होगा। मुख्यमंत्री के पालन, यहाँ पे मुख्यमंत्री हैं के पलानी स्वामी। स्थापना छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हुआ। जनसंख्या सड़सठ दशमलव छियासी मिलियन है। इससे ज़्यादा मैं क्या बताऊँ आपको, ये भी इससे ज़्यादा, लेकिन यहाँ पे एक ज़िले बत्तीस हैं और एक हज़ार पुरुषों पे नौ सौ पंचानवे महिलाएं हैं यहाँ पे। तो ये तो हम लोगों ने देखा। अगला जो है क्वेश्चन उस बारे में देखते हैं। एक ये आपको मालूम चल गया होगा क्वेश्चन देखते ही, एक्ट ईस्ट पॉलिसी किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल के दौरान इसको पेश किया गया था? पी वी नरसिम्हा राव, अटल बिहारी वाजपेयी, मनमोहन सिंह, नरेंद्र मोदी। सोचिए।
ऑफकोर्स नरेंद्र मोदी होगा ना, क्या होगा बताइए आप, नरेंद्र मोदी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो एक्ट ईस्ट पॉलिसी के बारे में जाते हैं। देखिए, भारत की एक्ट ईस्ट पॉलिसी एशिया प्रशांत क्षेत्र में मौजूद देशों की भी सहभागिता को बढ़ावा देने के मकसद से लाई गई थी। इस नीति ने पूर्व सरकारों की ओर से लुक ईस्ट की नीति को एकदम आगे बढ़ाया था, राइट। लेकिन एक यहाँ पे गौर करने वाली बात यह है कि यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको जो कि जानना है पीवी नरसिम्हा राव के बारे में। पामुलापति वेंकट नरसिंह राव भारत के दसवें प्रधानमंत्री के रूप में जाने जाते हैं। लाइसेंस राज की समाप्ति, भारतीय अर्थनीति में खुलेपन उनके प्रधानमंत्रित्व काल में ही आरंभ हुआ। ये आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रहे। इनके प्रधानमंत्री बनने में भाग्य का बहुत बड़ा हाथ रहा है। भाग्य का 28 जून 1921 को जन्म हुआ लखनपल्ली में। तेईस जनवरी तो तेईस दिसंबर 2004 नई दिल्ली में इनकी मृत्यु हुई। और पिछला कार्यकाल इक्यानवे छियानवे, उन्नीस सौ उन्नीस सौ इक्यानवे और छियानवे में देश के प्रधानमंत्री भी रहे हैं। अटल बिहारी वाजपेयी के बारे में आप भी जानते हैं, काफ़ी जानकारियाँ हैं। जन्म 25 दिसंबर 1924 को ग्वालियर में हुआ, मृत्यु 16 अगस्त 2018 को हुआ दिल्ली में एम्स में। और जो दल था इनका भारतीय जनता पार्टी। पिछले कार्यकाल भारत के प्रधानमंत्री थे उन्नीस सौ अंठानवे दो हज़ार चार में। और एक चीज़ और आपको ध्यान देना है कि तीन बार भारत के प्रधानमंत्री बने। वे पहले 16 मई से 1 जून 1916 तक, सॉरी उन्नीस सौ जो है छियानवे तक, तथा फिर 19 मार्च उन्नीस सौ अंठानवे से 22 मई 2004 तक भारत के प्रधानमंत्री रहे। एक कवि और पत्रकार, एक प्रमुख वक्ता भी थे। भारतीय जनसंघ के संस्थापकों में से एक थे। उन्नीस सौ अड़सठ से उन्नीस सौ तिहत्तर तक अध्यक्ष भी रहे भारतीय जनता पार्टी के। मनमोहन सिंह बहुत बड़े अर्थशास्त्री थे। इन्होंने ही एलपीजी वो का ये किया था शुभारंभ, लिबराइजेशन प्राइवेटाइजेशन ग्लोबलाइजेशन 1991 में। और 2001 में मिली जीत के बाद जवाहरलाल नेहरू के बाद पहले भारत के ऐसे प्रधानमंत्री बन गए जिन्होंने पाँच वर्षों तक कार्यकाल सफलतापूर्वक पूरा करने के बाद लगातार दूसरी बार प्रधानमंत्री बनने का अवसर मिला। 26 सितंबर 1932 को उनकी जन्म हुई गाह पाकिस्तान में। 1.75 मीटर ये तो ऊंचाई हुई उनके लिए आपको जानकारी उतना लेना नहीं है। और भारत के वित्त मंत्री 2012 में थे, ये भी ध्यान देना है। और ये, ये भी ध्यान देना है। ये भारत के मनमोहन सिंह देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ छियानवे तक के भारत के जो है वित्त मंत्री थे नरसिम्हा राव के कार्यकाल में। ये ध्यान दीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, माफ़ कीजिएगा। और इनका पूरा नाम क्या था ये भी जान लीजिए, मनमोहन सिंह ही था। अगला जो है नरेंद्र मोदी, 2026 में 2014 से और दूसरी बार प्रधानमंत्री अभी तक बने हैं लगातार। नरेंद्र दास दामोदर दास मोदी और नरेंद्र दामोदर दास मोदी, और 17 सितंबर 1950 जन्म हुआ, गुजरात यूनिवर्सिटी से पढ़ाई हुई। और ये है इनकी, इनको लेकर इन्होंने बहुत सारी चीज़ें की। अब इसके, इनके बारे में इतना डिस्कस करना मतलब मैंने बताया वही ना कि बहुत लंबी फिर हो जाएगी आपकी लेक्चर। अगला जो क्वेश्चन है इसके बारे में देखिए, है ना। अगली क्वेश्चन है आपकी, वर्ल्ड ड्रग रिपोर्ट किसके द्वारा हाल ही में जारी किया गया? सोचिए क्या होगा आंसर बताइए। ऑप्शन डी होगा ना, यूएनओडीसी। क्या लगता है आपको? यूएनओडीसी के ने किया था। तो थोड़ा सा वर्ल्ड ड्रग रिपोर्ट के बारे में आप जानकारी ले लीजिए, है ना। देखिए the world drug report, the world drug report drugs और क्राइम वार्षिक प्रकाशन पर एक संयुक्त राष्ट्र कार्यालय है जो दवा के बाजारों पर विस्तृत आंकड़ों के संकलन और बाजारों के रुझान पर जो है विश्लेषण करता है, है ना। ये ध्यान दीजिएगा। और अब यहाँ पर समझिए कि एफ टी एफ क्या है, डब्ल्यू एच ओ के बारे में भी मैं बताऊंगा। वित्तीय कार्रवाई कार्यदल अभी पाकिस्तान को एफ, एफ ए टी एफ ने किया है ना, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने वो ग्रे लिस्ट भी शायद किया है, ध्यान दीजिएगा ब्लैक या ग्रे लिस्ट है। लेकिन वित्तीय कार्रवाई कार्यदल एक अंतर सरकारी संस्था है जो काले धन को वैध बनाने के रोकने से संबंधित नीतियां बनाने के लिए जो है सन उन्नीस सौ नवासी में स्थापित की गई थी। लेकिन सन 2001 में इसका कार्यक्षेत्र विस्तारित किया गया, बढ़ाया गया और आतंकवाद को धन मुहैया कराने के लिए विरुद्ध नीतियां बनाने भी इसके कार्यक्षेत्र में सम्मिलित किया गया। पेरिस में इसके मुख्यालय है। मार्कस प्लेयर इसके अध्यक्ष हैं, ग्रुप ऑफ सेवन इसके संस्थापक हैं और अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, राज अंतर सरकारी संगठन। डब्ल्यू एच ओ के बारे में जानिए। विश्व स्वास्थ्य संगठन के विश्व के देशों के स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं पर आपसी जो है सहयोग जो है एवं मानव को स्वास्थ्य संबंधी समझ विकसित कराने का संस्था है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के एक सौ चौरानवे सदस्य से दो संबंध सदस्य हैं। सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस के सब इसकी स्थापना हुई, बहत्तर साल हो गया। जिनेवा स्विट्जरलैंड में मुख्यालय है। संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद के इसके बेसिक ऑर्गेनाइजेशन है। टेड्रोस आधानोम, सौम्या स्वामीनाथन और जेन एलिसन इसके मुखिया हैं। संस्थापक यूनाइटेड स्टेट्स से भारत, भारत, ब्राजील, ये सब सारे लोग हैं और भी बहुत सारे कंट्रीज हैं।
अगला इंटरपोल है, आपको मालूम होगा इंटरपोल में काफ़ी जानकारियाँ होगा। मुख्यालय लियोन फ्रांस में है, संस्थापक जोहान सोबर हैं। और इसके बाद स्थापना जो है सात सितंबर 1923 को ही वियना वियना ऑस्ट्रिया में है। तो इसमें देखिए समझना क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन, जिसे आमतौर पर इंटरपोल के नाम से जाना जाता है, एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो दुनिया भर में पुलिस सहयोग और अपराध नियंत्रण करने की सुविधा प्रदान करता है। इसका मैंने बताया था कहाँ पे इसका ऑफिस है। अगली जो है यूएनओडीसी, संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय मादक पदार्थ नियंत्रण यानी United Nation International Drug Control Programme जो है, ये कार्यक्रम महासभा द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे में नशाखोरी एवं मादक पदार्थों की तस्करी से निपटने के लिए वैश्विक प्रयासों के अंतर्गत शुरू किया गया था। और मजे की बात तो ये है कि संयुक्त राष्ट्र सचिवालय का मादक द्रव्य जो प्रभाग और अंतर्राष्ट्रीय से जुड़ा हुआ है। तो स्थापना इसके उन्नीस सौ संतानवे में हुई, वियना ऑस्ट्रिया में इसका जो है ऑफिस है, ये ध्यान दीजिएगा। अगला जो है हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, जरदोजी, राइट। जरदोजी भारत में एक प्रसिद्ध कलाकृति है, तो किसके द्वारा इंट्रोड्यूस की गई थी, ये ध्यान देना आपको। पहले जरदोजी के बारे में समझिए, मैं बताता हूँ, इसके बाद आंसर दीजिएगा। देखिए जरदोजी फारसी और उर्दू, देखिए ये जरदोजी जो है एक प्रकार का कढ़ाई होता है जो भारत और पाकिस्तान में प्रचलित है। यह मुगल बादशाह अकबर के समय में और समृद्ध हुई और किंतु बाद में राजसी संरक्षण के अभाव और औद्योगिकीकरण के दौर में इसका पतन होने लगा और वर्तमान में फिर से उभरी है। और ये जरदोजी का काम बनारस की अपनी अलग परंपरा नहीं है, परंतु अब लोगों ने बनारसी साड़ी में भी जरदोजी का काम करना प्रारंभ कर दिया है। अब ये आंसर इसका दीजिए, क्या आंसर होगा बताइए, क्या आंसर होगा इसका? आंसर डी होगा, मुगल आक्रमणकारियों ने, क्योंकि मैंने अकबर वहाँ पे हिंट दे दिया था ना वो आपको। तो अब समझिए यहाँ पे अफगानिस्तान को लेकर, उसे देखिए अफगान साम्राज्य की राजधानी कंदहार से बदलकर काबुल कर दी गई थी। किसके द्वारा की गई थी ये भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले समझिए आज जो पाकिस्तान है उसका मानचित्र उन्नीसवीं सदी के अंत में तय हुआ। तो अफगानिस्तान शब्द कितना पुराना है इस पर तो विवाद हो सकता है, समझे आप, लेकिन इतना तो तय है कि सत्रह सौ ईस्वी से पहले दुनिया में अफगानिस्तान का कोई नाम का कोई राज्य ही नहीं था। सिकंदर का आक्रमण हुआ था तीन सौ अट्ठाईस में ईसा पूर्व में, और उस समय हुआ जब वो यहाँ प्राय फारस के हकमानी शाहों का शासन था। उसके बाद ग्रेको बैक्ट्रियन शासन में बौद्ध धर्म लोकप्रिय हुआ और ईरान के पार्थियन तथा भारतीय शकों के बीच बंटने के बाद अफगानिस्तान आज भूभाग पर शासनी शासन आया। काफ़ी लंबी इतिहास है इसकी। और प्राचीन अफगानिस्तान पर कई फारसी साम्राज्यों का अधिकार रहा है। इनमें हाखामानी साम्राज्य जो कि ईसा पूर्व पाँच सौ उनसठ ईसा पूर्व तीन सौ तीस का नाम प्रमुख है, राइट। तो ये सारी चीज़ें हैं। और एक चीज़ और ध्यान देना है आपको कि मानव बसाव यानी यहाँ पे अगर देखें तो एक दस हज़ार साल से अधिक पुराना हो सकता है, यानी इंसान यहाँ जितने दिन से रह रहे हैं। और एक चीज़ और आपको समझना है कि महाभारत से भी इसका इतिहास जुड़ा हुआ है। सत्रहवीं सदी के अंत में कवि ने अफगानिस्तान की कबाइल छकड़ों की खिल्ली उड़ाई एक कवि ने, और अफगान एकीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो एक चीज़ ध्यान देना कि सिकंदर का जो है वो जो है उसने फारस के द्वारा तृतीय युद्ध में लड़ाई भी लड़ी थी। और वहाँ पे जो एक चीज़ और समझना है कि वर्तमान में जो है 2007 देशों में नाटो के सेनाएं बनी है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, और देश में लोकतांत्रिक सरकार का शासन। हालांकि तालिबान, वहाँ पे जो तालिबान आपने सुना होगा, उसने फिर से कुछ क्षेत्रों में आधिपत्य जमा लिया। अमेरिका का कहना है कि तालिबान को पाकिस्तानी ज़मीन पर फलने फूलने दिया जा रहा है, यही उनका स्टेटमेंट आपको मालूम भी होगा। तो दुर्रानी साम्राज्य जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट वहाँ पे नाम आता है। दुर्रानी साम्राज्य एक पश्तून साम्राज्य था जो अफगानिस्तान पर केंद्रित था और पूर्वोत्तरी ईरान और पाकिस्तान और पश्चिमोत्तरी भारत पर विस्तृत था। तो इस सत्रह सौ सैंतालीस में कंदहार में अहमद शाह दुर्रानी ने स्थापित किया था, जो अब्दाली कबीले का सरदार था। ईरान के नदीर शाह के फौज में एक सिपह सलार था। तो ये सारी कुछ जानकारियाँ हैं। और अगली जो है ईरान आक्रमणकारी, इनके बारे में ईरान की इतिहास जानिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपको ये समझना भी चाहिए। देखिए सूसा में दारुस के महल में बाहर बने अमर सैनी का चित्र भी वहाँ पे दिख होता है, आप वहाँ पे बनाया गया है। और ये उपाधि कुछ चुनिंदा सैनिकों को दी जाती थी जो महल के जो वहाँ पे सूसा में जो दारुस दारा के जो महल थे उसके बाहर अमर सैनिकों के चित्र बनाए जाते थे, कुछ चुनिंदा सैनिकों के, जो महल रक्षा तथा साम्राज्य विस्तार में प्रमुख माने जाते थे। तो वहाँ पे एक पिरान शहर है, पुराना पिरान शहर शहर ईरान में पिरान शहर ही नाम है। तो ईरान में 8000 साल पहले इसके इतिहास के सबसे पुरानी सभ्यता है, यहाँ पे ध्यान देना है। वहाँ पे पुराना नाम ईरान का फारस है, ये ध्यान दीजिएगा। और माना जाता है कि ईरान में पहले पूरा पाषाण युग कालीन लोग रहते थे। यहाँ पे मानव निवास एक लाख साल पुराना हो सकता है। लगभग पाँच हज़ार ईस्वी पूर्व से खेती जो है वहाँ पे आरंभ हो गई थी। मेसोपोटामिया के सभ्यता के स्थल के पूर्व में मानव बस्ती होने के प्रमाण मिले हैं। और सिकंदर का आक्रमण भी वहाँ पे हुआ था। कब हुआ था? तो ये तीन सौ पैंतीस, सॉरी तीन सौ चौंतीस ईसा पूर्व में सिकंदर ने एशिया माइनर पर धावा बोल दिया था। तो दारा को जो वहाँ पे जो दारा का जो महल की बात की हम लोगों ने, तो दारा को भूमध्य सागर के तट पर इसूस में हार का मुंह देखना पड़ा। इसके बाद सिकंदर ने तीन बार दारा को हराया था, ये भी समझिए आप। तो इस पर आपको समझना है कुछ और चीज़ें जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वहाँ पे फारसी साम्राज्य के बारे में भी आपको जान लीजिए। देखिए फारसी साम्राज्य फारस ने शासन करने वाले विभिन्न वंशों के साम्राज्य को सम्मिलित रूप से कहा था, राइट। और फारस के शासकों ने अपना साम्राज्य आधुनिक ईरान के बाहर कई प्रदेशों तक फैला दिया था। इराक, अर्मेनिया जो है आर्मेनिया, तुर्की, अजरबैजान, अफगानिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ताजिकिस्तान, पाकिस्तान, मध्य पूर्व, मिस्र, ये सब जो थे यहाँ पे। लेकिन ये सभी प्रदेश जो है आपको समझना, ये सभी प्रदेश हमेशा फारस के नियंत्रण में नहीं थे। तो पहलवी वंश भी वहाँ पे है। पहलवी वंश के अंतर्गत दो राजाओं ने 1925 से लेकर 1971 तक शासन किया। राजा थे राजा शाह पहलवी 1925 से 1941 तक, उनका पुत्र मोहम्मद रजा शाह पहलवी जो कि उन्नीस सौ इकतालीस उन्नीस सौ उनासी तक। ईरान की इस्लामिक क्रांति भी आपको समझनी चाहिए। देखिए ईरान, ईरान की इस्लामिक क्रांति सन उन्नीस सौ उनासी में हुई थी, जिसके फलस्वरूप ईरान को इस्लामिक गणराज्य घोषित कर दिया गया था। और इस क्रांति को फ्रांस की राज्य क्रांति और बोल्शेविक क्रांति के विश्व का सबसे महान क्रांति कहा जाता है। और इसके कारण पहलवी वंश का अंत हो गया था और अयतुल्लाह और खोमेनी ईरान के प्रमुख बने थे। यहाँ पे ईरान का नया शासन एक धर्मतंत्र है, आपको ये जानना चाहिए। तो ये कुछ डिटेल थी। इसके बाद हमारी आज की वीडियो लेक्चर कंप्लीट होती है। माफ़ कीजिएगा अगर कुछ इसमें गलतियाँ रह गई हों, कोशिश होगी कि आगे से और इसको डेवलप किया जाए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।